कोरोना काल की तरासदी के बाद राजदानी भोपाल और व्यापारिक राजदानी इंदोर से हज यात्रियों की सुविधा के नाम पर फिर से शुरू ही उड़ानों के किराय को लेकर बबाल खड़ा हो गया है भोपाल और मुंबई एब्रोकेशन पॉइंट से अलग-अलग किराय वसूला जाने को लेका जहां भोपाल के हज यात्री हज कमेटी ओफ इंडिया के खिलाफ लाम बंद है तो वहीं विधायक आरिफ मसूद भी अविस्त लड़ाई में शामिल हो गए है कॉंग्रिस विधायक और राज जह कमेटी के सदस आरिफ मसूद ने हज कमेटी ओफ इंडिया के साथ ही अल्प संख्यक कारमंत्राले की केंधरी मंत्री इस्मरती इरानी को पत्र लिखकर पूरे मामले में संग्यान लेने की मांग की है विधायकारिफ मसूद ने चितावनी दी है कि अगले दो दिनों में विचार विमसकर बुक्तान की जाने वाली राशी को कम कर विसंगतियों को दूर नहीं किया गया तो वो मध्यप्रदेश राज़ कमेटी की सदस से पत से अपना इस्तीफा दे देंगे हाजrito के साथ चो लूट हुई है उसलूट का मैं विरोथ कर रहा हूँ और वहाजयों के साहयूं लूट हो रही है और उसका मैंने कड़ा कर रहा हुआ उसलिए मैंने कहा एक वृत्ती को को दो बार मैंने उनसे बात करना चाहीं वो बात नहीं कर सगे फिर मैने स्टेट हज कमेटी चेर्मेन को भी बोला और उनके भाई कोई नासे ने उन्होंने मुझे फोन करा था मैंने उनको भी आउगत करा दिया कि मेरबानी करके पंद्रह हजार था जब लास था दो साल पहले और आज आप 60,000 एक हाजी पे दे रहा हूँ तो मैंने इसमझता है यह न्याइची थे तत्काल निड़ने ले अगर दो दिन में निड़ने ने लेते तो मेरा रिजाइन मान लिया जा